ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश राशी वालू हो जाओ ते यार तो कि अब देवों के देव महादेव भगवार भुलेनात क्या सिर्वास सी 17 अप्रेल से 23 अप्रेल याने किन 7 दिनों में जीवन का सबसे बड़ा सौधा आपके हाथ लगेगा मौका हाथ से आप मत जाने देना जैसा आपने सोचा था अब वैसा ही हुआ है जै दोस्तों आपको बता दे भगवार भुलेनात क्या सिर्वास से आपके लिए 17 अप्रेल से 23 अप्रेल याने कि इन 7 दिनों का जो समय है वे समय बहुती अच्छा समय सावित होने वाला है भगवान महादेव की किरपा से आपके समस्त कार रहे इन 7 दिनों में बनने वाले है आपकी समस्त मनो कामने इन 7 दिनों में पूण होने वाली है क्योंकि इन साथ दिनों में शिव योग, अमरसिद्धियोग, शरवाद्ध शिद्धियोग और दो राजियोग का निर्मान हुआ है जिससे कि यह समय आपके लिए अत्यंत लाब कारी समय साबित होगा अनेक फिरकार की बड़े-बड़े खुशकबरियां, बड़े-बड़े लाब, धनलाब और बड़े-बड़े सफलताओं की इन साथ दिनों में आपको महदेव के किरपा से प्राप्ति होने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस्तों में बड़ी खुशकबरियां कौन-कौन सी है इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अन्तर तक अवश्यपने रहें और अन्तर तक इस वीडियो को आप पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिष्णा करें तो कि इस वीडियो में हम आपके 17 अप्रेल से 23 अप्रेल यानिकि इन 7 दिनों के शंपून और बिल्कुल शटीक रासी फल्क के बारे में पताने वाले हैं इसलिए वीडियो को अंतर तक पूरा देखें दोस्तों वीडियो का के शुरू करें सबसे फिला आपसर रिक्ष्ट करते हैं भगवान भुलेनात के सच्च वक्त इस वीडियो को एक लाएक भी करें चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए भगवान भुलेनात के शिर्वास से 17 अपरेल से 23 अपरेल यानि कि इन 7 दिनों का यह बहत पपोन समय दोस्तों यह समय आप कड़ी मेहनत वे परिश्रम से सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की है बड़े बुजुर्गों का इश्ने और आशिरवाद इस समय आपके जीवन की सबसे बड़ी पुंजी रहेगी घर परिवार के साथ समय व्यतियत करने से मन बहुती प्रफुल लित रहेगा समय की गती आपके पक्ष में रहेगी शामाजी की दाइरा बढ़ेगा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से आपको यह समय राहत मिलेगी कोई बड़ा निवेस करने के लिए भी समय आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तो साथे साथ यह समय महमानों के आगमन से आव भगत में खुशनुमा समय व्यतित होगा उपहारों का आदान प्रदान भी इस समय रहेगा आपका बजट भी बिगड़ सकता है परन्तु फिर भी परिवारिक खुशी के आगे यह नगड़ने रहेंगे युवा वर्ग अपने भविश्य सम्बंदी योजनाओं के प्रती काफी गंभीर रहेंगे दोस्तो साथे साथ यह समय किसी सम्मेलन या फिर समारों में जाने का आपको अवसर भी प्राप्त होगा तता सम्मान के साथ आपकी आव भगत भी रहेगी संतान, सम्मंदी, कार्रे जैसे विभा, नौकरी, आदी कार्रों की योजनाओं भी इस समय सफल होंगी महमानों की आवा जाही भी इस समय रह सकती है दोस्तो साथी साथ यह समय उर्जा, जोस और उमंग से आप पणी पूर रहेंगे बच्चों के साथ धहरे रखते हुए आप वहवार करें जिससे वे आपके कायल हो जाएंगे के प्रकार के खर्चों का भी यह समय है परन्तु आप मैनेज कर लेंगे अपनों के साथ मनोरंजन में भी समय व्यतीत होगा दोस्तो साथी साथ यह समय परिवार के साथ हर सो लास के साथ व्यतीत होगा कहीं से कोई सुब समाचार भी प्राप्त होगा कार्रे कुसलता के दम पर आप वह उपलब्दी हासिल कर लेंगे जिसकी कभी आपने तमन्ना की थी दोस्तों साते साते ध्यान रखें कि इन सब किरिया कलापों के बीच आपका कोई महत्पपूर्ण कार्रे भी छूट सकता है जिसकी वज़े से आपको भारे नुक्सान का सामना भी करना पड़ सकता है सभी गति विदियो में ध्यान केंद्रित रखना आपके लिए अति आवशक है आर्थिक कश्मकस भी रह सकती है कहींवी धन, संबंदी, निवेस, सोच समझकर ही आपको करना है तो की पैसा वापस मिलना बहुत मुश्किल रहेगा विद्यारतियों को अपने प्रतियोगी परिक्षा संबंदी पड़ाही में अधिक ध्यान देने की आवशकता है दोस्तों साथे साथ यह समय सब कुछ ठीक रहते हुए भी आपको कहीं न कहीं रिक्षता का एहसास होगा और अगर मनन करेंगे तो इसकी वज़े कुछ भी नहीं रहेगी अपनी भावनाओं पर तिरोध वे नियंतर रखें क्योंकि इसके प्रभाब से कुछ संबंदी भी खराब हो सकते हैं परन्तु जल्द ही परिस्तितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं फिजूल खर्ची से बचें तता घरेलू खर्च का संतुलित बजट बनाना भी आपके लिए अति आवश्चक हैं कोट केस संबंदित मामलों में कुछ अर्चने भी आ सकती हैं रिष्टेदारों के साथ वहवार करते समय आप सावधानी बढ़ते हैं आपके मुह से कोई ऐसी बात निकल सकती हैं जिससे संबंद खराब होने की भी आशंका है इसलिए आपको अपने गुस्से वे आवेस पर जरूर निंतन करना चाहिए किसी पर अत्यदिक भरोसा या विश्वास करना नुकसान दायक हो सकता है बहतर होगा कि आप अपने निर्णे ही सरवोच रखें घर के वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण में आपसी तालमेल वे समान जस बना रहेगा प्रेम संबंदों में एक दूसरे की भवनाओं को शमजना अति आवश्चक है पती पतिनी के बीच कुछ इस समय नोकजोंक भी संबव है प्रशंग बदनामी वे अप्यस का कारण बन सकते हैं इसलिए थोड़ा सावधान रहें साथि साथ कामकाज में चल रही सिथिलता का प्रभाब परिवारिक जीवन पर आप ना पढ़ने दें जीवन साती तथा बच्चों का पून शहयोग आपको प्राप्त होगा दोस्तों साथि साथ यह समय परिवारिक शुक शांती बनी रहेगी शंतान की शिक्षा वे केरियर संबंदी गती विदियों में आप शहयोग दे पाएंगे गर परिवार में आपसी सोहर्द तथा प्रेम बना रहेगा विपरीत परिस्तितों के कारण प्रेम संबंदों के उजागर होने की भी इस समय संभव ना है प्रेम जीवन के दृष्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती मिला जुला साबित होने वाला है दोस्तों बात अगर आपके विवसाय और केरियर की करें तो यह समय नौकरी, शिक्षा और कारोबार में जादा मेहनत और परिश्रम की आवश्यक्ता है कार्य विस्तार संबंदी, किसी भी योजना को कार्य रूप में परिनित करने से पहले अच्छी तरह विचार विमर्स आप अवश्यक्रें नौकरी पेशा व्यक्ती भी, किसी भी ऐ प्रिश्जित व्यक्ती के साथ वहवार करते समय साबधा निवरतें कामकाज को आप पूरी गंभीरता वे संजिद्गी से लेंगे इस समय यह ध्यान रखना आवश्चक है कि कहीं आपके ट्रेड शीक्रेट्स लीक तो नहीं हो रहें पार्टनर्शिप संबंदी वेपारिक गतिविद्यों पर नजर रखें किसी प्रकार का दोका हो सकता है दोस्तों साथी साथ यह समय कर छित्र में क्वांटिटी के चक्कर में क्वालिटी के साथ किसी प्रकार का समझोता आप ना करें कोई बड़ा ओर्डर आपके हाथ से निकल सकता है या फिर डील भी कैंसिल हो सकती है नोकरी पेशा लोगों के लिए नोकरी में बौस वे अधिकारी आपके काम से काफी संतुष्ट रहेंगे पदोन्निती की भी संभव न है नोकरी में मनुवांचित उपलब्दी मिलने के इस समय आसार है जिससे आपको खुसी का बहुत अनुभव होगा साती सात मशीनरी नई तकनी की आदी का प्रियोग सफल रहेगा लंबित चल रहे कोट केस संबंदी मामलों के पूरा होने का समय आगया है शरकारी शेवारत व्यक्ती किसी उल्यन में भी पढ़ सकते हैं दोस्तों साती सात यह समय व्यपार में नई पार्टियों तथा नई लोगों से व्यवशाइक संबंद इस्थापित करने से पहले सोच विचार आप अवश्य करें किसी की बातों में आकर आपका अहित भी हो सकता है नोकरी में से करमी आपके विरुद उच अधिकारियों के भी कान भर सकते हैं इसलिए आप थोड़ा सावधान भी रहें दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय मौसमी बीमारियों से सतर करहना आवश्यक है अपनी दिन्चरिया एक दम सुव्यवस्तित रखें घर के बड़े बुजुर्गों को स्वास्त संबंदी परिसानियां रह सकती हैं स्वास्त संबंदी लापरवाही बिल्कुल आप ना बरतें दोस्तो साथ साथ यह समय स्वास्त में छोटे मोटे उतार चड़ाव रहेंगे परन्तु थोड़ी सी सावधनी आपको स्वास्त रखेगी यूँ तो स्वास्त ठीक रहेगा लेकिन किसी पुरानी बीमारी के प्रती सचेत रहने की आपको अति आवश्यक्ता है दोस्तों साथ इसाथ आपको अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए नियमित योग और प्रणयाम का शहरा लेना होगा इससे आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा